जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel ATARLLB पर। सैनिक समाचार 30 मई में हम बात करेंगे डिफेंस मिनिस्ट्री के एक आदेश की, जो फैमिली पेंशनर को डबल फैमिली पेंशन देने की अनुमति देता है और उसके रिगार्डिंग ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया जा चुका है। जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं, आगे मैं इसको डिटेल में आपको बताने वाला हूं। और बात करेंगे पेंशन रिवीजन और इक्वल MSP की बढ़ोतरी को लेकर गवर्नमेंट को जो वार्निंग मेजर जनरल सतवीर सिंह साहब सेना मेडल ने दी है, ESM commission के बारे में, ESM window जो कि एक एकल विंडो के रूप में काम करे हर लेवल पर, यानी कि गवर्नमेंट चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो, हर जगह उनको प्रायोरिटी मिले। बात कर लेते हैं इन डिटेल आज की न्यूज़ की कि क्या कुछ आपके लिए इंपॉर्टेंट इस वीडियो में है। इस तरह की ऑथेंटिक न्यूज़ के लिए आप जुड़ सकते हैं मेरे चैनल से। तो चलिए जानते हैं डिटेल में। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, Government of India, Ministry of Personnel Pension and Public Grievances, Department of Pension and Pension Welfare द्वारा 23 मई 2022 को लेटेस्ट ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया गया है, जिसका सब्जेक्ट है eligibility for two family pensions clarification regarding, यानी कि फैमिली पेंशन की एलिजिबिलिटी, दो फैमिली पेंशनों की एलिजिबिलिटी के लिए क्या कुछ क्लैरिफिकेशंस दिए गए हैं वो यहाँ पर बताया गया है। तो रक्षा मंत्रालय ने ऑफिस मेमोरेंडम जारी करके इस बात को पब्लिक डोमेन में भेज दिया है आप सभी के हितवत। इसमें eligibility of two family pension किस तरह से आपको लागू होगी वो पूरा यहाँ पर क्लियर किया है। और सेंट्रल सर्विस पेंशन रूल 1972 जो कि 27 दिसंबर 2012 के सब रूल 13 रूल ऑफ 54 में बताया गया है कि कोई भी फैमिली पेंशनर अब पेंशन ले सकता है। कितनी? डबल पेंशन ले सकता है, यानी कि दो पेंशन ले सकता है। इसमें इससे पूर्व काफ़ी शंकाएं इसके संबंध में थी, अब इसके संबंध में सभी डाउट्स को क्लियर कर दिया है। यदि कोई फौजी पेंशन ले रहा है और उस परिवार में कोई और फैमिली पेंशन किसी अदर सोर्स से, जैसे कि स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट से ले रहा है, तो इस रूल के मुताबिक ऐसा संबंध व्यक्ति, महिला या बच्चा दो फैमिली पेंशन या टू पेंशन लेने का अधिकारी होगा। यह उसका लेजिटिमेट अधिकार है। As per this office memorandum, government को हमारे देश के सैनिकों को महत्वता देनी चाहिए, जबकि विश्व युद्ध की जैसी स्थिति बनी हुई है। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि हमारे देश में इस अभी की स्थिति यह है कि हमारे जो एक्स सर्विसमैन हैं या सोल्जर्स हैं वो गवर्नमेंट के रुख से ज़्यादा खुश नहीं है। ऐसा मेजर जनरल सतवीर सिंह साहब ने कहा है।
और उन्होंने ये बताया है कि फुल OROP, MSP और Pension Revision जैसे कई मुद्दे हैं, उन मुद्दों को गवर्नमेंट जल्दी से जल्द क्या करे, कंप्लीट करे और बंदों को यानी कि एक्स सर्विसमैन को, सोल्जर्स को राहत दे, उनको सुदृढ़ करे, इस जैसी सुविधाओं को अपडेशन करे, ये सब के लिए एकल विंडो खोलनी चाहिए। और बहुत सारे 12 जो अहम मुद्दे हैं उनके बारे में यहाँ पर SS साहब ने बताया है, जनरल साहब ने। तो दोस्तों लास्ट न्यूज़ में बात कर लेते हैं इस रिपोर्ट की। आप देख पा रहे हैं आपके स्क्रीन पर किस तरह से एक IAS साहब ने अपनी ही गलती का खामियाजा उनको भुगतना पड़ा है। ये वो IAS अधिकारी हैं जो देश को चलाने की क्षमता रखते हैं। इन्होंने अपने कुत्ते, अपने डॉगी को घुमाने के लिए दिल्ली में एक गार्डन को खाली करवा दिया था, मतलब एक प्लेस जहाँ पर लोग बाग जिम्नास्टिक कर रहे थे, जहाँ पर लोग बाग सुबह सुबह अपनी फिजिकल एक्टिविटीज़ कर रहे थे, वहाँ पर उन्होंने ऐसा काम कर दिया जिसकी वजह से उनका तबादला लद्दाख और उनकी पत्नी का तबादला अरुणाचल में कर दिया है। और ये स्पष्ट कर दिया है गृह मंत्रालय की तरफ से कि आप अधिकारी हो, यानी कि आप लोक सेवक हैं, भगवान नहीं हैं। लोक सेवक हैं तो लोक सेवक की तरह काम करें और भगवान बनने की कोशिश ना करें। That is the important news. आप सभी के लिए ये खास खबरें थी और इन खबरों पर सबसे इम्पोर्टेंट खबर डबल फैमिली पेंशन के रिगार्डिंग थी, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी। That's all for the video. जय हिंद फॉर the next.